कर लो अंदर गंद भुटो, सुन लो, इधर आप, क्या है ना कि विदेशों से, मतलब मुसल्मानों के देशों से, जो असी मेट्रिट टन ऑक्सिजन आ रहा है ना, लेना मद है सनातनियो, तुम लोग लेना मद, तुम लोग को तुमारे धरम की कसम है, सौगंध है तुम है, समिट्टे की, वो सब लेना मद, क्या है ना, उसमें मुसल्मानों ने जम जम का पानी मिलाया है, सब मुल्ले बन जाओगे, सब मुल्ले बन जाओगे, हां, तो क्या करोगे, और कहा गया वो सनी देवल, जो पाकिस्तान से नलका उखाल गया था, वो सनी देवल कहा गया, कहां गई वो अबने आएगी मोदीजी के बेटी लाड़िली नहीं बोलेगी क्या अब हमारा अंदरूनी मामला नहीं है क्या क्या है ना कि तुम लोग बोलो या ना बोलो लेकिन विधेशों में भी जो है तंका बजराय पिता जी अच्छे से थूथू हो रही है बहुत अच् लग रहा है तुझे तो तुछूडिया नहीं पहनाई भी ब्रधानमंत्री को हां तो तो मिलती नहीं दिखती नहीं और वो सब कहां गए वो करणी सेना फ्लाना सेना संगठन और हिंदू वहीनी जैश्री राम बोलने वाले और बजरंग दल वाले सब कहां गुज गये और को जो अधी चड़ी पहनने वाले नालायक साभ अपना घुटना दिखाने वाले वो कहां गे सब हां संगठन वाले नहीं दिख रहे हो सब ना अब कहां गे वो तो सब जो है हिंदू है इंदू वच्छा इंदू निश्याद में है अब कौन खत्रे में है किस की चीताह सिस्टम, सिस्टम के चक्कर में जो पढ़ा ना, वो चिंता के मारे चीता भी बन जाता है, सिस्टम है ना, क्या होता है ये सिस्टम, क्या होता है ये सिस्टम, बताओ, तंत्र, तार्य, प्राणाली, रीती, नीती, क्या होता ये सिस्टम, कौन बना था ये सिस्टम, देखो मुझे नहीं पता है मिडिया वाले वो अपने पिताजी का नाम क्यों नहीं लेते हैं और पिताजी के कार्य को या पिताजी द्वारा किये हुए कार्य को ये सिस्टम का नाम दे रहा है तो मुझे एक बात पताईए जब एक गाउं है और गाउं की कोई समस्या होगी तो क्या करना चाहिए प्रधानी का कोई चुनाव होगा है ना सब लोग वोट देंगे फिर वोट की गिंती होगी और बाद में देखा जाएगा कि कौन प्रधान चुना गया और फिर वो प्रधान जो है वो गाउं को संभाल मुख्य मंत्री राज्य को संभालेगा और फिर प्रधान मंत्री पुरे देश को संभालेगा योगा सिस्टम है ना तो वर्तमान में देश को कौन संभाल रहा है वर्तमान में राजा कौन है देश का तो सिस्टम कौन हुआ करता है और हम लोग सारा प्यार देकर cinema में उनकी फिसर भीट बनाते हैं और हम कहते हैं उनकि पडिठान से नलका उखाल नहीं जग attent है यह कुछ नहीं बोलेगा मैं को यहां तो कुछ लिए कोई अब देशवक्ती नहीं जग रही है और अजे दयवगन गया अजय दयो गन ने तो जो है भगत सिंग का रोल किया था डेशवक्ती का पूड़ा पिच्छर बनाया था क्यों अब देशवक्ती नहीं जगड़ी है Your ये सब जो है कीडे जब बाहर से कोई ट्वीट करेगा तब ये सब कीडे बाहर निकलेंगे क्या तब ये कहेंगे हमारा अंधुरूनी मामला है अमिता बच्चन इतना बड़ा महानायक जिसको हमने बनाया अपने ये ट्वीट करेगा अपने ये ट्वीट करेगा अब इनको मह इंको अब नहीं बोलेंगे देशब्वधत बंते यह और कहाई वह गहिए कंग्णा खंखानेवाली अब नहीं आएगी मोदीजी के बेटी लाडली नहीं बोलेजी क्या अब हमारा अंधुरुना मामला नहीं करें रही हैं और वो कहा गिए बेजने वाली भैसिया क्यूंड आप नाम की चूडिया पहन के बैठ गई बेहन गए बेहन तुम, तुम तो मिलती ही नहीं हो, दिखती ही नहीं हो, और वो सब कहां गए? वो करणी सेना, फलाना सेना, संगठन और हिंदु वाहीनी, जैश्री राम बोलने वाले और बजरंग दल वाले सब, कहां गुच गए? और वो जो आधी चड़ी पहनने वाले नालायक सब, अपना घुटना दिखाने वाले, आधे नंगे सब, आधी चड़ी जो खाकी चड़ी पहनने वाले थे वो सब, वो कहा गए सब, संगठन वाले, नहीं दिखे रहे वो सब, ना, कहा गए वो तो सब जो है, हिंदू है, सुनुसुद को सेल्यूट सेफ सोनुसुद आ गया है श्री निवास जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यावद सिर्फ वही आ गया रहा है देखो क्या हालत बना दी और पीएम केर फंड कहां गुज गया भई पीएम केर फंड जो है किसकी जेब में प्लांट लगाने के लिए अभी दिया है तो पहले क्यों नहीं दिया मतलब सेव रखा था तुम लोगों ने और तुमको बताना नहीं है कि पीएम केर फंड था और बहुत सारे तुमारे नेता वेता अंद गंद सब जो बोलते हैं कि नहीं नहीं बहुत सारा मदद किया और दबाई उपलब्ध नहीं है कई कई दबाईों के जो है 20-20,000 रुपए ले रहे हैं तो यह सब कहां गया पीएम केर फंड और 20 लाख करोड का पैकेज जो दिया था कहां गया और अब निकल रहा है मतलब पहले तुमने सेव करके रखा था पीएम केर फंड में एक छोटी ब पैसे दे कर जाता है या ममी ने दिया होता या डیडी ने दिया होता है रक्षा मन्धन में बच्चियां बचा कर र कर रखती है बुलक में कि कभी कोई मेरे परिवार पर आ पदा आएगी या ममी डेडी का जो एणिवर्सरी आएगा तो मैं गिफ्ट दूंगी या मैं कभी पिकनिक जाओंगी, मैं ये ड्रेस करी दूँगी, मैं ऐसा लेहंगा चोली खरी दूँगी, शादी में पहनने के लिए, ऐसा ही कुछ बच्चियों के मन में होता है ना, गुल्लक भरती है तो, मैं इससे ये वाला चीज खरी दूँगी, ऐसा गिफ्ट करी दूँगी, है ना, अरे प्रधान मंत्री शरम करो, डूब मरे, डूब मरे, डूब मरे, मेरे वर्तमान सरकार डूब मरे, बच्ची ने गुल्लक तोड़ कर, पी-म केर फंड में डाला था, जैसे पी-म केर फंड में तुमने जोली फैलाई थी ना, कि हाँ दे दो, दे दो फंड दे दो, सारे अभीनेताओं से भी मांगे थे, तुमने कई करोणपती लोगों से भी मांगे थे तुमने, वो उस फंड में वो बच्ची ने गुल्लक तोड़ कर पैसे दिये थे, आज वो बच्ची बिना उक्सीजन के चली गई, बिना उक्सीजन के तडपता रह गया उसका पिता, लेकिन उक्सीजन नहीं दे पाया, हमारा प्रधान मंत्री, हमारा राजा उक्सीजन नहीं दे पाया, और इस बच्ची ने दिल खोल कर अपना गुलक तोड़ कर भी पी-म केर फंड में पैसा दिया, और ऐसे तो बहुत से लोग और बहुत सी बच्चीयां जिनका नाम हमने पेपर में नहीं पड़ा, जो सामने नहीं आई, उन लोगों ने भी पी-म केर फंड में पैसा दिया था, और देखिए, हालत देखिए, हालत देखिए, मतलब अर्थियां जलाने के लिए भी लोग जो है, पाँपान हजार वसूल रहे हैं, अम्बिलन्स वाले जो है, वो पैसे वसूल रहे हैं, लाश को देखते हैं, तो वो उनकी बाडी नहीं होती है, एक भाई का वीडियो तुम लोगों ने देखा कि नहीं, कितना रो रहा था, गिड़गडा रहा था, कि ये मेरी बाडी नहीं है, मेरे परिजन की वो बाडी नहीं है, वो बॉडी कहा है जिसके लिए मैंने पैसा भरा तुम लोगों ने पैसा लिया पहले तो दवाई को लिए पैसा लिया इतने सारे मैंने दवाई करवाई उसके बाद आदमी चला गया और ये बॉडी उसकी नहीं है और बिहार की घटना तुम लोगों ने देखी कि नहीं दो भाई थे सगे एक भाई को कोरोना हुआ बीना ओक्सिजन के वो भाई गुजर गया और उसको गुजरता देखकर वो दूसरे भाई को तुरंद अटेक आ गया और वो भी वहाँ पर गुजर गया मैंने पहले ही कहा था कि क्या है ना कि परिवार में कोई जब गुजरता है ना तो सिर्फ वो अकेला नहीं गुजरता है परिवार भी गुजर जाता है उन पर क्या बितिती है वो क्या कितना उन पर दुखों का पहार तूट पड़ा है सिर्फ वो ही समझ सकता है यह हमारे जो है वे अलाद सरकार क्या समझेगी भाई, सरकार का जो है कोई नहीं है, घर बार छोड़कर भाग गए थे, पतनी को छोड़कर भाग गए थे, अलाद नहीं है, इनको कैसे समझ में आएगा, बुढ़ापे में इतना सुख इनको मिला है, हाईरे मेरे काजू की रो अगला तो शरम के हमारे इस्तिफा दे देता कि भाई बस, हमारे पिछले नेता जो थे, कोई रेल दुरगटना हुई थे, तो तुरंट इस्तिफा दे दिये थे, कि मैं इसका जिम्मेदार हूँ, यह मेरे अंडर में आता है, लेकिन हमारा राजा इतना बेशरम है, प्रधान मंतरी कोन है, नरेंदर, दामोदर, दास, मोदी, यानि मोदी ही सिस्टम है, याद रखिए, आपको भटकाने की कोशिश करेंगे, यह मेडिया वाले, यह चाटुकार है, इनको चेक मिल जाता है, इनका परिवास सुखी है, और इनको को रोना हो भी गया, तो इनको उक्सिजन ולम्रें एवैलबल हो जाएगा इनक़ दवाई अवैलोबल हो जाएगी इनको बैड्स मिल जाएंगे इनको सब कुछ मिल जाएगा क्यूंकि सब यूंकि सर पे हाथ Tomajno आवो प्रधान‌मंतरी का है इनको सब कुछ मिल जाएगा इसलिए चाटूकार अपने पीता जी का नाम नहीं लेंगे लेकिन मैं आपको बता दू कि सिस्टम ही मोदी और मोदी ही सिस्टम है और सिस्टम करप्ट हो चुका यानि मोदी बिल्कुल ब्रश्ट हो चुके हैं मोदी हमें इस्तिफा दे कैसे भी करके अब हमें ये इस्तिफा दे hij हिस्तिफा क्या है न जब ox médi ранट लगाने की जरूरत थी जब ox Disc plant लगाने की जरूरत थी तो मोदी जी अपने दोस्त के लिए अनाज भरने के लिए गोदाम बला रहे थे यह जरूरी था वह दोस्ति निभाएं गे यह दोस्ति हम नहीं तोड़ेंगे यह बिल्कुल गाना téru हो यह दोस्ति निभाएंगे बाकी जनता जाए भार में चिता जलती है तो जले नश्ट होता है तो बनारस भी अगर नश्ट होता है तो वहाँ का जो संसद है वो भी तो प्रधानमंत्री है न कोई फर्क नहीं पड़ता माहदंगा का बेटा जो है न वो हत्यारा हो चुका है वो उनकी सुनने की शमता चली गई है, देखने की शमता चली गई है, कुछ दिखाई नहीं देगा, जनता जलती है, मरती है, कटती है, रोती है, चिलाती है, चिखती है, कोई फरक नहीं पड़ेगा, कोई भी फरक नहीं पड़ेगा इनको, गंगारा मस्पताल में, चाहे 25 लो सब ठीक है, नहीं कोई बंगा नहीं है, सब चंगा है, यहां ऑक्सिजन की पूरती एकदम भरपूर है, यहां पे जो है, दवाई भरपूर है, बैड्स भी है, ऑस्पताल है, यह सब सिर्फ पेपरों में, सिर्फ सुर्खियों में, सिर्फ पेपरों में और कागजों में ही रह से चुछिवानां लाने सब्सक्ता में परों प्रूम क्योंने पर उसे पता कर दोने सब्सक्त mention फार्त róż़त eff Evans वो चला जाएगा, 20 मिनिट के बाद, इनका जीवन समाप्त हो जाएगा, सोचो क्या गुजरती होगी, मनमस्तिक पर, क्या गुजरती होगी, इनको कोई फरक नहीं पड़ता, ये नेता हो, और नेता भी तो, हमने ही चुने ना, हमने मांगे ही कब थे, मैं यही कह रही हूँ, ह हमें तो मंदिर चाहिए था ना, आज वो मंदिर बंध है, वो सारी चीज़े आज बंध है, जो हमने मांगी थी, वो सारी चीज़े बंध है, और जो हमने नहीं मांगा था, आज उसकी किलत है, आज उसकी किलत है, जैसे ही मैंने कहा ना, कि ऑक्सिजन प्लांट लगाने की ज जितने भी हैं मुख्य मंत्री भाजपाई हो कि सबका जीवन अच्छे से चल रहा है इनको कोई फरक नहीं पड़ता है चाहे किसान कितने ही महीनों से मर जाए बिच जाए गल जाए शहीद हो जाए इनको कोई फरक नहीं पड़ता जनता की चिंता से चिता में तबदिली हो जाए यह जो है उनलाइन टीए पर जब आते हैं तो मासक लगा कर आतें कि नई देखिए बिल्कुल जो है पालन करता हो नियमों का रेलियों में बिना मास्के चल जाएंगे कोई उलंघन नहीं कुछ नहीं इनको कोई फरक नहीं पड़ता या पुलीस वाले भी जो है इन पर कोई मुकदमा नहीं लगाएंगे कि क्यों तुमने उलंघन किया चलो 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 एक हजा निकालो चलो दस हजा निकालो यह सरफ आम जनता के लिए है ना मुख्यमंतरी और प्रधान मंतर के बाच्चित लाइव हो जाएकि तो अरे बाप ऐसे कैसे कर दिया रवीन जी तुमने है ऐसे कैसे लाइव बता दिया जनता को यह तो सब गुप्त बात होती है ना पी-म-क экспер fund का जो पाईशा है वो भी तो जनता के जो सूचना के अधिकार के दायरे के बाहर जनता को नहीं बताना है वो सब नहीं बताना है कहां खर्च करेंगे हो जनता के पैसे से मुझे इतना ही पता है कि जो भी इनके बीश बादचीत हो ये सब लाइव होनी चाहिए जनता के बारे में थी तो जनता को पता होना चीए कि ये बादचीत क्या हो रही है कि उस अंसद में तो सब लाइव दिखाया जाता है फिर काहे काडर यहां रट्टा नहीं मार के आया थे ना यहां तुम रट्टा नहीं मार के आया थे ना कि भी बादचीत जिस पर हो रही है मैं उसके बारे में पहले पता कर लूँ बंगाल के बारे में हो तो मैं रविंद्रनाथ टागोर के बारे में पता कर लूँ गुजरात के बारे में बाचित हो तो मैं वलब भाई पटेल के बारे में जरा पता कर लूँ हा ना डॉक्टर्स के बारे में हो तो जरा मैं दवाईयों के बारे में पता कर लूँ साइंटिस्ट की मीटिंग हो तो मुझे गटर से गैस कैसे निकाला जाए और कैसे ऑक्सिजन पैदा किया जाए मैं जरा इसका रटा मार लू यह सब नहीं हो पाता ना लाइव में लाइव में तो लाइव बाते जाती है ना जो आपके मन में वो निकल जाता है याद रखना प्रधान मंत्री जी उपर वाले की लाठी में आवाज नहीं होता है चाहे तुम 9000 मेट्रिक टन ऑक्सिजन भार विदेशों में दे दो लेकिन उपर वाले की लाठी जब चलेगी ना आवाज नहीं होगी मैंने पहले ही कहा कि लकडिया भी नसीव नहीं होगी इ गंदी मौत मरोगे अगर देश के साथ गदाई करोगे तो, और मैं एक और बात कर लो, अंदर गंद भत्तो, सुन रो, इदर आओ, क्या है ना कि विदेशों से, मतलब मुसल्मानों के देशों से, जो असीमेट्रिक टन ऑक्सिजन आ रहा है ना, लेना मत है सनातनियो, तुम ल ले गन्द के लिए नहीं है और मैं सारे साथियों से, कह देती हो, कहीं भी तुम्हें अंदर गंद मिलस इनका स्वागत करना अच्छे से, क्या है कि देश को बदाइक इस ये जिम्मेदार को हमारा वर्तमान प्रधन मुंत्री है, हमारे देश का राजा है, याद रखना.